ओम शांति। चारों तरफ से ध्यान हटाकर अपना पूरा ध्यान अपनी सांसों पर लेकर आएँगे। बिल्कुल अलर्ट और कंफर्टेबल। पूरा ध्यान सांसों पर। अब ब्रेन के बीच में देखेंगे एक बहुत सुंदर चमकता हुआ सितारा। पूरा ध्यान तीसरी आँख द्वारा इस चमकते हुए सितारे को देखने में लगाएँगे। मैं आत्मा निराकार ज्योतिर्बिंदु सितारा हूँ। इस देह को चलाने वाली शक्ति हूँ। पूरी एकाग्रता के साथ स्वयं को देखेंगे तीसरी आँख के द्वारा। मन में अगर कोई और विचार आते हैं, बुद्धि में कोई और इमेज आती है तो उसे जस्ट इग्नोर करते जाएँगे और पूरा ध्यान खुद को देखना है। अब एक सेकंड में देखेंगे खुद को परमधाम में, अपने प्यारे पिता, लवली पिता के पास, शिव बाबा के पास, बाबा के बहुत नजदीक, बहुत पास। महसूस करेंगे मैं बिल्कुल पास, शांति के सागर के पास हूँ, संपूर्ण शांत हूँ। बाबा को टच करके बाबा की सारी शांति मुझ आत्मा में समाती जा रही है।
मैं आत्मा शांति से भरपूर हो चुकी। मन में कोई बोझ हो, कोई भी बात हो, तो अपने पिता को दे दे। वो सारी बातें जो मन को दुखा रही हैं, जो बोझिल कर रही है, वो बाबा को बताकर हल्के हो जाएँ। अब पक्का निश्चय करें कि मैं ये बात बाबा को दे दी है, अब बाबा बैठा है, बाबा संभालेगा, बाबा जिम्मेवार है। मैं बेफिक्र बादशाह, किसी बात की कोई चिंता नहीं। बिल्कुल रिलैक्स हो जाए, जैसे मेरी सारी बातें बाबा ने ले ली है, अब बाबा बैठ के संभालेगा। मुझे बस वही करना है जो बाबा मुझसे चाहता है। खुश रहना है और खुशी बांटनी है। बाकी सारी बातों का जिम्मेवार बाबा है। संपूर्ण निश्चय, संपूर्ण धैर्यता कि बाबा बैठा है, बाबा संभालेगा। मुझे वही करना है जो बाबा मुझसे चाहता है। संपूर्ण शांत, खुश, संपूर्ण पवित्रता। मेरे हर सोच, बोल, कर्म में शांति है, प्रेम, पवित्रता है। अब बाबा से ये शांति, प्रेम, पवित्रता धारण कर मैं आत्मा वापस परम धाम से नीचे उतरती हूँ और अपने मस्तक में आकर के अकाल तख्त पर बैठ जाती हूँ।
फिर से देखें, बहुत सुंदर, शांत, शक्तिशाली, पवित्र आत्मा। मैं आत्मा, मेरे रोम रोम में ये शांति और पवित्रता की किरणें फैल रही हैं। पूरे शरीर को देखेंगे सफेद प्रकाश से चमकता हुआ। एक एक सेल, एक एक कोशिका ये सफेद प्रकाश से चमक रही है। मैं आत्मा, मेरा मन, मेरी बुद्धि बिल्कुल शांत है। मेरे शरीर शांति की शक्ति से भर गया है, संपूर्ण शांत। अब देखेंगे ये शांति की किरणें मुझसे निकल मेरे आसपास दूर दूर तक फैल रही हैं। मैं शांति का सूरज, शांति की किरणें बिखेर रहा हूँ। जिस जिस आत्मा को ये शांति की किरणें मिल रही हैं, उनका मन बिल्कुल शांत हो रहा है। मैं शांति का फरिश्ता हूँ, संपूर्ण शांत, बोझ मुक्त हूँ, बिल्कुल हल्का। बाबा सदा मेरे साथ है, मेरे साथ सब कुछ अच्छा ही होना है। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति। ओम शांति। आज की मुरली है 4 जनवरी 1980 की। ये मुरली का सेकंड पार्ट है। तो मुरली का टाइटल है वर्तमान राज्य अधिकारी ही भविष्य राज्य अधिकारी। तो वर्तमान किस चीज पर राज्य करना है? अपने ही मन पर, बुद्धि पर, कर्मेंद्रियों पर राज्य करना है। तो जो ऐसे स्वराज्य अधिकारी होंगे वही विश्व राज्य अधिकारी होंगे। तो इसलिए वर्तमान राज्य ही अधिकारी ही भविष्य राज्य अधिकारी हैं। बाबा कहते विदेशी भाई बहनों के साथ अव्यक्त बापदादा की मुलाकात।
सबकी नजर आप विदेशियों के ऊपर विशेष रहती है, तो विशेष पालना का रूप प्रत्यक्ष फल के रूप में विशेष दिखाना पड़े। जैसे स्थापना में विशेष पालना चली, वैसे वैसे अभी भी आप लोगों की विशेष पालना चल रही है। तो पहले पालना वालों ने उस पालना का रिटर्न सेवा की स्थापना की। अब आप लोग क्या करेंगे? सेवा की समाप्ति करेंगे और संपूर्णता का व प्रत्यक्षता का नाम बाला करेंगे। विदेशियों को ही समाप्ति की डेट फिक्स करनी पड़ेगी। पहले वालों ने स्थापना की डेट फिक्स की और अब आप लोगों को समाप्ति की डेट फिक्स करनी पड़ेगी। अभी अभी सबका इंतजार आपके ऊपर होगा। तो बाबा विदेशियों को हमेशा बहुत सुंदर, वो हमेशा यही कहते हैं कि आप मधुबन के श्रृंगार हो, हाँ, आप यज्ञ के श्रृंगार हो। तो क्योंकि वो जब भी कोई आते हैं विदेशी तो देखकर खुशी होती है ना। तो इसलिए बाबा कह रहे हैं कि पहले वालों ने जो इस यज्ञ के आदि में आए, तब विदेशी तो कोई भी नहीं था। तो जो आदि में आए उन्होंने क्या किया, स्थापना की डेट फिक्स की। लेकिन आप क्या करेंगे, आप करेंगे समाप्ति की डेट फिक्स, है ना। विदेशी जो इतने सारे, फिर बाबा ने कोने कोने में, इस विश्व के कोने कोने में जहाँ बाबा के बच्चे हैं, जब वो सारे के सारे आ जाएँगे, कोई भी बच्चा, कोई भी देश विदेश का बच्चा नहीं बचेगा, तो क्या होगा, समाप्ति ही होगी ना। तो इसलिए बाबा कहते हैं आप बच्चे ही समाप्ति की डेट फिक्स करेंगे, है ना। तो देश वाले तो निकालने फिर भी आसान थे, लेकिन विदेशों में अन्य अन्य धर्मों में भी जो कन्वर्ट हो चुके थे, बिल्कुल अलग कल्चर, तो वो भी अपने पिता परमात्मा को पहचानेंगे, अपना वर्षा लेंगे, तब भी तो जाके समाप्ति की डेट फिक्स होगी। इसलिए बाबा कह रहे हैं आप ही समाप्ति की डेट फिक्स कर सकते हो। बाबा कहते बाप दादा से पूछेंगे कि विनाश कब होगा, तो कहेंगे विदेशियों से पूछो। देखो बाबा ने कितनी बड़ी बात कह दी है ना, विनाश कब होगा तो बाबा कहते विदेशियों से पूछो, क्योंकि जब तक बाबा का वो लास्ट बच्चा भी नहीं आ जाता ना, ये विनाश नहीं हो सकता। तो बाबा कहते देश वालों ने स्थापना की जिम्मेवारी ली, विदेशी भी कोई तो जिम्मेवारी लेंगे ना। है भी विदेश विनाशी और भारत अविनाशी, तो भारतवासियों ने स्थापना का किया और विदेशी विनाश के कार्य में विशेष निमित्त बनेंगे, है ना। तो ये भी हम जानते हैं कि विदेशी विनाश के कार्य में स्थाप निमित्त बनते हैं, क्योंकि जितने न्यूक्लियर बॉम्ब्स बनाने हैं या चलाने भी हैं तो वो विदेशों में होने वाला है। भारत तो हम जानते हैं अविनाशी खंड है, तो यहाँ पर तो कोई न्यूक्लियर बॉम्ब नहीं चलने वाला है।
है ना। यहाँ पर बाबा ने हमें बताई है कि यहाँ तो सिविल वॉर होगी, माना आपस में लड़ लड़ के मरेंगे, लेकिन न्यूक्लियर वॉर नहीं होगी। क्यों? क्योंकि यहाँ पर तो स्वर्ग की स्थापना होनी है। अगर यहाँ पे भी इतने बड़े बड़े बॉम्ब वगैरह फट गए तो फिर माना नेक्स्ट सतयुग कहाँ शुरू होगा, है ना। तो इसलिए तो विदेशी ही विनाश का मतलब वो करते हैं, बीज डालते हैं, निमित्त बनते हैं। तो बाबा कहते भारतवासी बच्चों ने यज्ञ में, यज्ञ की स्थापना में अपनी आहुतियां डालकर स्थापना की, यज्ञ रचा, और आप लोग फिर अंतिम आहुति डालकर समाप्त करो, फिर जय जयकार हो जाएगा, है ना। अंतिम आहुति क्या होगी? जब ये पूरा का पूरा अंतिम आहुति, जैसे बाबा बोलते हैं ना, यज्ञ जब रचते हैं तो पहले तो थोड़ा थोड़ा करके वो हवन सामग्री डालते रहते हैं, लेकिन जब लास्ट में हो जाता है तो पूरी की पूरी थाली ही उल्टा देते हैं उस हवन अग्नि में। तो उसी प्रकार अंतिम आहुति क्या है? सारा विश्व ही इस यज्ञ में, माना कि इस इस विनाश ज्वाला में उसकी पूरे विश्व की आहुति पड़ने वाली है। तो इसमें निमित्त कौन? विदेशी है। वही विनाश का प्रोसेस स्टार्ट करेंगे और वही फिर विनाश का प्रोसेस खत्म करेंगे। तो बाबा कहते आप लोग फिर अंतिम आहुति डालकर समाप्त करो, फिर जय जयकार हो जाएगा। अब जल्दी जल्दी अंतिम आहुति डालो, सब मिल करके एक सम, एक संकल्प का स्वाहा करो तो समाप्ति हो जाएगी। इसकी डेट कब बताएंगे? अस्सी में करेंगे या इक्यासी में करेंगे? ये डेट बताना है ना। तो ये तब की मुरली है ना उन्नीस सौ अस्सी की, तब बाबा कह रहे हैं कि उन्नीस सौ अस्सी में बताओगे कि इक्यासी में बताओगे, तो कौन कब स्वाहा करेंगे, ये डेट बताना। एक बार मधुबन में फिर से आए, विनाश शुरू होगा तो सदा के लिए आ जाएंगे, इसलिए यहाँ बड़ा हॉल बना रहे हैं। सिर्फ वायरलेस का सेट अपना ठीक रखना, ठीक है ना। यहाँ ही वायरलेस है, वाइसलेस की, की वायरलेस। कितना सुंदर बोला बाबा ने, वाइसलेस की वायरलेस, है ना। जो आत्मा जितना निर्विकारी होगी, संपूर्ण पवित्र होगी, वो बाबा की टचिंग्स को कैच कर पाएगी कि बच्चे यहाँ पर चले जाओ, यहाँ पहुंच जाओ, तो यहाँ तुम सेफ रहेंगे, है ना। लेकिन जो बाकी आत्माएं होंगी वहां का उनका क्या होगा कि चाहे बाबा के बच्चे हैं लेकिन अगर संपूर्ण निर्विकारी नहीं तो बाबा की टचिंग्स को कैच नहीं कर पाएंगे। तो बाबा इसलिए कह रहे हैं कि वायरलेस है ना, वायरलेस मतलब बाबा से ऊपर से कोई वायर थोड़ी ना दिखती है, लेकिन बाबा की ये टचिंग ही वायरलेस सेट है। जैसे अब मोबाइल हो चुके, वायरलेस है ना, तो इसके लिए इंटरनेट चाहिए होता है, तो वहां के लिए क्या चाहिए? वाइसलेस चाहिए। जितना आत्मा वाइसलेस होगी, माना कोई विकार नहीं होगा उसमें, उतना ही बाबा की टचिंग्स को कैच करेगी। तो वायरलेस द्वारा आवाज आपको पहुंच जाएगी कि आप आ जाओ। कहाँ बोला बाबा ने? मधुबन आ जाओ। तो बाबा वो टच कराएगा, बच्चे अभी निकलो, अभी ये ट्रेन पकड़ो, अभी ये फ्लाइट पकड़ो, अभी यहाँ जाओ वहां जाओ। लेकिन ऐसा बाबा की डायरेक्ट टचिंग्स कैच करने के लिए क्या करना है? वाइसलेस, विकार मुक्त बनना पड़ेगा, कंप्लीट प्योर बनना पड़ेगा। अगर वायरलेस सेट नहीं होगा तो आवाज भी पहुंच नहीं सकेगा, डायरेक्शन नहीं मिल सकेगा, स्थूल साधन द्वारा आवाज नहीं आएगा। वाइसलेस बुद्धि ही ये अंतिम डायरेक्शन कैच कर सकेगी, ठीक है ना। तो कैसी बुद्धि चाहिए? वाइसलेस। वाइसेस किसको कहते हैं? विकारों को। तो विकारों से मुक्त बुद्धि ही ये अंतिम डायरेक्शन को कैच कर सकेगी। बाबा तो सबको डायरेक्शन देगा, बाबा की गारंटी है कि मेरे बच्चे सेफ रहेंगे, लेकिन अगर बच्चों का मोबाइल फोन ही खराब हो जाए तो बाबा कैसे पहुंचाएगा मैसेज, है ना। यहाँ मोबाइल फोन क्या है? वाइसलेस बुद्धि। तो बाबा कैसे मैसेज पहुंचाएगा? तो ये बाबा कहते हैं इसलिए जल्दी जल्दी करेंगे तो जल्दी समय आ जाएगा। जल्दी जल्दी क्या करना है? वाइसलेस बुद्धि बनानी है, किसी के बारे में कोई नेगेटिविटी नहीं, कोई काम क्रोध लोभ मोह अहंकार ईर्ष्या नफरत आलस्य अलबेलेपन का कोई नामो निशान नहीं, तब कहेंगे विकार मुक्त बुद्धि, वाइसलेस बुद्धि। तो बाबा कहते पहले तो पावरफुल माइक तैयार करो जिस माइक द्वारा आवाज भारत में पहुंचे। और फिर जैसे उनका इलेक्शन होता है तो एक दिन पहले एडवर्टाइजमेंट साधन सब बंद कर देते हैं, पीछे वोटिंग होती है। तो पहले तो माइक द्वारा आवाज फैलाओ तो वो भी साइलेंस हो जाएगी, फिर रिजल्ट आउट होगी, है ना। तो बाबा कहते हैं ये सब तो होना ही है कि लास्ट में तुम्हें डायरेक्शन मिलेगी, तुम कैच करोगे, ये सब तो होना है, लेकिन उससे पहले क्या करना पड़ेगा? अभी माइक फैलाओ। क्यों माइक बनाओ? क्यों? क्योंकि अभी बाबा के वो तैतीस करोड़ बच्चे बाहर निकले ही नहीं है। जब तक वो नहीं निकलते तब तक विनाश थोड़ी ना हो सकता है। तो जब तक माइक बनाना माना कि ऐसे ऐसे स्पीकर्स तैयार करो जो दूर दूर तक देश विदेश में सेवा कर सके, सबको बता सके कि स्वयं परमात्मा इस वक्त धरती पर आ चुकर चुका है और सतयुगी दुनिया स्थापन कर रहा है। तो इसलिए बाबा कह रहे हैं कि माइक तैयार करो, है ना। फिर क्या होगा? फिर साइलेंस हो जाएगी और रिजल्ट आउट होगा। अभी एडवर्टाइजमेंट माइक कहाँ तक तैयार किए हैं? पहले आवाज फैलेगा, फिर ऐसी डेड साइलेंस होगी जो ये आवाज फैलाने का पार्ट भी समाप्त हो जाएगा और फिर परिवर्तन होगा, है ना। तो क्या क्या बाबा ने बताया? पहले आवाज फैलेगी कि भगवान आ चुका है, कलयुग जाने वाला है, सतयुग आने वाला है, ये आवाज पूरी तरह फैल जाएगी। फिर क्या होगा? एकदम एकदम डेड साइलेंस हो जाएगा, आवाज फैलाने का पार्ट भी खत्म हो जाएगा और फिर परिवर्तन माना सतयुग दिखाई देना शुरू हो जाएगा कि हाँ सतयुग आने वाला है। अभी तो पहली स्टेज चल रही है ना, हम्म, आवाज फैलाने की स्टेज चल रही है ना। पहली स्टेज में टाइम लगेगा, दूसरी में टाइम नहीं लगेगा। जो डेड साइलेंस होनी है ना विनाश वाली, तो उसमें बाबा कहते टाइम नहीं लगेगा।
ऑस्ट्रेलिया पार्टी। तो पहले बाबा ने विदेशियों से बात की, अब बाबा बात कर रहे हैं ऑस्ट्रेलिया वालों से। ऑस्ट्रेलिया के सर्व बच्चों में सबसे बड़ी विशेषता क्या है जानते हो? ऑस्ट्रेलिया ऑस्ट्रेलिया वालों का जो दूसरे धर्म में पाठ बजाने का निमित्त मात्र समय था, वह समय अभी समाप्त हो गया। इसलिए अपने धर्म की पहचान मिलने से सहज और जल्दी आ गए और फिर औरों को भी निकालने की बहुत उमंग है। तो इससे सिद्ध होता है कि टेम्परेरी टाइम जो दूसरे धर्म में गए हैं वह समाप्त हो गया। इसलिए ये भी विशेषता है कि जो भी आते हैं मेजॉरिटी वे अपने लगते हैं, दूसरे धर्म के नहीं लगते हैं। ऑस्ट्रेलियन अथवा विदेशी होते हुए भी चात्रक आत्माएं लगती हैं। तो आत्मा का चात्रकपन सिद्ध करता है कि अपने धर्म वाले हैं। आप लोगों को भी ऐसे महसूस होता है ना कि गलती से दूसरी डाली पर चले गए हैं? तो बाबा को ऑस्ट्रेलिया वाले कैसे लग रहे हैं कि थोड़े टाइम के लिए पार्ट बजाया, किस धर्म में कन्वर्ट हो गए होंगे? क्रिश्चियन धर्म में, है ना। तो फिर बाबा कहते हैं लेकिन ये थोड़े टाइम के लिए तुमने कन्वर्ट किया, असल में तो तुम इसी देवी देवता घराने के बच्चे हो, है ना। कैसे पता चलता है? क्योंकि तुम तुम आत्मा चात्रकपन, सदा बाबा को चात्रक बन करके देखते रहते हो, तो इसलिए वो महसूसता आती है कि मेजॉरिटी, ये जो बाबा कहते हैं ऑस्ट्रेलिया वाले, ये कौन है? ये अपने ही घर के हैं, है ना, अपने घराने के हैं, गलती से दूसरी डाली पर चले गए हैं। सेवा के लिए ये भी एक थोड़े समय का पाठ मिला हुआ है, नहीं तो विदेश की सेवा कैसे होती, है ना। तो जो देवी देवता घराने की आत्माएं दूसरे धर्म में कन्वर्ट हुई या दूसरे दूसरे कंट्रीज में ऐसे हुई, तो उसका कारण क्या था? तो बाबा क्लियर कर रहे हैं, उसका कारण था नहीं तो विदेशियों की सेवा कैसे होती, तो वहां के भाई बहन तो चाहिए ही ना उनको समझाने के लिए। तो इसलिए ये थोड़े समय का पाठ बना होगा उनका कि देवी देवता घराने की आत्माएं दूसरे धर्म में या में या दूसरे विदेश में जाकर के उन्होंने पाठ लिया होगा, जन्म लिया होगा। वहां वालों को निमित्त बना के विदेश की सेवा करा रहे हैं। जैसे पहले कल्प पहले का गायन भी है कि पांडव गुप्त वेश में यहाँ वहां सेवा के लिए गए थे, तो आप भी रूप धर्म में परिवर्तन करके पांडव सेना सेवा के लिए गए हो, ठीक है ना। तो बाबा उनको क्या कह रहे हैं, तुम गुप्त वेश में हमारे ब्राह्मण बच्चे हो, लेकिन गुप्त वेश में विदेशियों की सेवा करने के लिए निमित्त मात्र वहां जन्म लिया है, असल में तुम यहाँ के हो, लेकिन हो पांडव सेना।
अब तो धर्म, देश, गुण और कर्तव्य सब बदल गया ना। हम्म तो क्या क्या बदला? धर्म, धर्म क्या हो गया? शांति। देश क्या हो गया? तो परम धाम हमारा देश हो गया। गुण क्या हो गया? तो वो हम देखते हैं वो सात गुण आत्मा के। हम्म और कर्तव्य क्या है? खुश रहो और खुशी बांटो, प्योर बनो, पवित्र बनो और पवित्र बनाओ। तो यही हमारा कर्तव्य हो गया ना। तो बाबा कहते हैं अब तो वैसे ही सब कुछ बदल गया, अब कोई ऑस्ट्रेलिया वाला नहीं, कोई इधर उधर का नहीं, सबका एक ही धर्म, देश, गुण और कर्तव्य है। तो सब बदल गया ना। ऑस्ट्रेलिया निवासी के बजाय अपने को वहां रहते भी मधुबन निवासी समझकर रहते हो ना। जन्म का घर मधुबन है, साकार घर मधुबन और निराकारी घर परम धाम। ऑस्ट्रेलिया आपका दफ्तर है। हम्म तो देखो बाबा क्या कह रहे हैं, ऑस्ट्रेलिया आपका दफ्तर है, ऑफिस है। जैसे ऑफिस में कार्य के लिए जाते हैं, ऐसे आप भी सेवा के लिए जा रहे हो। दफ्तर में जाते हैं तो घर तो नहीं भूलना है ना। तो घर की एड्रेस अगर आपसे कोई पूछे तो क्या देंगे? पांडव भवन, ठीक है ना। तो ये सिर्फ बाबा ऑस्ट्रेलिया वालों के लिए नहीं कह रहा है, ये हम सब आत्माओं के लिए है। तो हमारा परमानेंट घर कौन सा है? साकार में तो ये पांडव भवन माना मधुबन, और फिर उसके बाद निराकारी घर तो परम धाम। बाकी हम चाहे भारत में ही है, जहां जहां पर भी बैठे हैं, अपने घरों में बैठे हैं, कहीं पे भी बैठे हैं, तो ये सब क्या है? हमारा ऑफिस है, दफ्तर है। तो बाबा कहते हैं दफ्तर में बैठे हो तो कार्य तो करना ही है ना, सेवा का कार्य तो करना ही है, कमाई भी करनी है दफ्तर में बैठ के, लेकिन घर को नहीं भूलना है, है ना, पिता को नहीं भूलना है। तो बाबा कहते इस स्मृति में रहने से सदा उपराम अवस्था में रहेंगे। तो जो हमारी आध्यात्मिक यात्रा शुरू कहाँ से होती है? पहले आध्यात्मिकता से जुड़ने के लिए जो पहले की जड़ें जमाई हुई है उससे डिटैच तो होना ही पड़ेगा ना, उससे उपराम होना ही पड़ेगा। तो बाबा कितना इजी कर देते हैं कि तुम्हारा कि धर्म कह लो, घर कह लो, है ना, ये सब कुछ तुम्हारा अब बदल चुका है, परिवर्तन हो चुका है, सब कुछ बदल गया। तो इससे कितना उपराम होना, साक्षी होना कितना इजी हो जाएगा। तो बाबा कहते इसी स्मृति में रहने से सदा उपराम अवस्था में रहेंगे। दफ्तर की वस्तु में कभी लगाव नहीं होता, क्योंकि समझते हैं कि ये सेवा के लिए चीजें हैं, हमारी नहीं। तो ऐसे ही उपराम रहते हो। हम्म कितना सुंदर तरीका बाबा बता रहे हैं कि समझो जहां भी है, जिस भी घर में रहते हैं, जिस भी सेवा केंद्र में रहते हैं, वो सब कुछ दफ्तर है।
सब कुछ ऑफिस है, तो ऑफिस की कोई चीज मेरी नहीं होती। हाँ, ऑफिस की चीजों को यूज जरूर करते हैं तो वो हमें करना है, लेकिन मेरा कुछ नहीं। मेरा तो बस वही मेरा परम धाम या मधुबन या मेरा स्वधर्म शांति, वही सब कुछ मेरा है। कितनी भी प्यारी चीज हो या आकर्षित करने वाले सेवा के साथी हो, लेकिन दफ्तर में काम करने वालों के लिए नियम होता है, काम के लिए साथी बने फिर न्यारे। अगर गलती से आपस में प्यार हो जाता है तो अच्छा नहीं माना जाता, है ना। होता है ना ऑफिस में चाहे कोई भी कितने भी अच्छे सेवा साथी हो तो सबके साथ रहना है, लेकिन किसी से दिल नहीं जोड़नी है। तो बाबा कहते अगर गलती से आपस में प्यार हो जाता तो अच्छा नहीं माना जाता। ऐसे ही होता है ना ऑफिस में, ऑफिस का काम करो, ये प्यार वगैरह थोड़ी ना करना होता है। तो ऐसे ही घर वाले भी कौन है, ऑफिस वाले ही हैं। तो उनसे कोई बहुत मोह नहीं रखना है। हाँ, काम जरूर इकट्ठा करना है, सेवा जरूर करनी है, केयर भी जरूर करनी है, लेकिन मोह नहीं रखना है। तो बाबा कहते घर वालों से स्नेह होता है, दफ्तर वालों से काम चलाना होता है, तो ऐसे चलो, ठीक है ना। तो बाबा क्या कह रहे हैं, ध्यान से एक एक लाइन को अंदर लेकर जाएँ तो हमारे लिए ये जो मोह के विकार को जीतना, डिटैचमेंट प्रैक्टिस करना, साक्षी भाव प्रैक्टिस करना बहुत आसान हो जाएगा। कि अपने मान लो ये जो घर है ये क्या है, ये दफ्तर है। यहाँ पर जितने भी वो जो संबंधी दिख रहे हैं वो कौन है, वो दफ्तर में काम करने वाले मेरे सहकर्मी हैं, है ना, मेरे सहकर्मी हैं, मेरे साथ में मेरे कोलीग्स हैं, लेकिन मेरे अपने नहीं हैं। हम साथ में काम करेंगे, इस फैमिली को चलाएँगे, फिर वो अपने रास्ते में अपने रास्ते। मेरा तो शिव बाबा एक, दूसरा ना कोई, मुझे अपने उसी घर में जाना है। तो कितना इजी हो जाएगा इस, इस, अ, परसेप्शन को अगर हम बुद्धि में बिठा लें तो। तो अपना तो बस एक शिव बाबा। तो बाबा कहते ऑस्ट्रेलिया वालों ने सेवा तो बढ़ाई है ना, अभी कितने स्थान है वहाँ? तो किसी ने कहा पाँच। हर एक को राज्य करने के लिए अपनी अपनी प्रजा तो जरूर बनानी ही है। विनाश में हम लोगों का क्या होगा? विनाश में ऑस्ट्रेलिया सारा एक ही टापू बन जाएगा, कुछ पानी में आ जाएगा, कुछ ऊपर रह जाएगा। आप लोग सेफ रहेंगे। विनाश के पहले ही आप लोगों को आवाज पहुंचेगा। जब तुम सभी सेफ स्थान पर पहुँच जाएँगे फिर विनाश होगा, ठीक है ना। तो कितना बाबा क्लियर कर रहा है कि तुम मेरे बच्चे सेफ रहेंगे, लेकिन बाबा ने पहले ही क्लियर किया सेफ कौन रहेगा, जिसकी बुद्धि वाइसलेस होगी, है ना, जिसका वायरलेस सेट ठीक होगा, वही, वही वो बाबा की, अ, वो डायरेक्शन को कैच कर पाएगा।
जैसे गायन है भट्टी में बिल्ली के पंगूरे सेफ रहे, तो जो बच्चे बाप की याद में रहने वाले हैं वह विनाश में विनाश नहीं होंगे। देखो कौन गारंटी कर रहा है, स्वयं परमात्मा ये गारंटी कर रहा है कि जो बच्चे बाप की याद में रहने वाले हैं वह विनाश में विनाश नहीं होंगे, लेकिन स्वेच्छा से शरीर छोड़ेंगे, ना कि विनाश के सरकमस्टांसेस के बीच में छोड़ेंगे। देखो कितनी बड़ी बात है ये। बस पवित्र बन जाए तो अपनी इच्छा से शरीर छोड़ेंगे, विनाश में विनाश नहीं होंगे। इसके लिए एक बुद्धि की लाइन क्लियर हो और दूसरा अशरीरी बनने का अभ्यास बहुत हो। कोई भी बात हो तो आप अशरीरी हो जाओ, अप, अपने आप शरीर छोड़ने का जब संकल्प होगा तो संकल्प किया और चले जाएँगे। इसके लिए बहुत समय की प्रैक्टिस चाहिए, ठीक है ना। तो मेन बात हमें क्या अभ्यास में अभी लेकर के आनी है, बुद्धि की लाइन क्लियर हो और दूसरा अशरीरीपन का अभ्यास हो और बहुत लंबे समय तक का हो, तभी ये हमें वायरलेस सेट या वाइसलेस बुद्धि मिलेगी। जो बहुत समय के स्नेही और सहयोगी रहते हैं उनको अंत में मदद जरूर मिलती है। ऐसे अनुभव करेंगे जैसे स्थूल वस्त्र उतार रहे हैं, ऐसे ही शरीर छोड़ देंगे। सारा दिन में चलते चलते बीच बीच में अशरीरी बनने का अभ्यास जरूर करो, ठीक है ना। तो वाइसलेस कैसे बनेंगे, बाबा कहते हैं उसके लिए बाबा बता रहे हैं क्या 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 करना पड़ेगा तुम्हें वो वाइसलेस बनने के लिए। तो अशरीरी का बनने का अभ्यास पूरे दिन में बार बार करो। जैसे ट्रैफिक कंट्रोल का रिकॉर्ड बजता है तो वैसे वहाँ कार्य में रहते भी बीच बीच में अपना प्रोग्राम आपे ही सेट करो, तो लिंक जुटा रहेगा, इससे अभ्यास होता जाएगा, ठीक है ना। तो पूरे दिन में ये जो एक एक मिनट का बाबा ने ट्रैफिक कंट्रोल दिया हुआ है या तीन मिनट का बीच बीच में वो जो ट्रैफिक कंट्रोल दिया हुआ है, अगर हम आत्मा इसको बहुत निश्चय से बहुत बहुत एक्यूरेटली करें तो हमारी स्थिति बहुत ऊँची जा सकती है। तो बाबा ने आज कहा ना, खामियाँ देखो चार्ट रखो, तो ये हमें चेक करना है कि क्या हम ट्रैफिक कंट्रोल प्रॉपरली करते हैं कि हर बार यही कहते हैं बाद में कर लूँगा बाद में कर लूँगा, है ना, अभी तो बहुत बिजी हूँ, अभी ये काम करना जरूरी है, अभी तो मेरा फुल फोकस इस पर है, तो ट्रैफिक कंट्रोल को मिस कर देते हैं। जबकि हमारा पहला पहले ट्रैफिक कंट्रोल सिर्फ एक मिनट, और उससे शक्ति बढ़ेगी और हमारी परफॉर्मेंस बेटर ही होगी, टाइम नहीं वेस्ट होगा और बेटर परफॉर्मेंस हो जाएगी।
तो बाबा कहते इसलिए अपना प्रोग्राम आप पे ही सेट करो तो लिंक जुटा रहेगा, इससे अभ्यास होता जाएगा। आप लोगों में ये भी एक विशेषता है कि जब चाहो नौकरी छोड़ सकते हो, जब चाहो कर सकते हो, निर्बंधन हो, है ना। फॉरेन में ऐसा होता है कि जब चाहो कर लो, जब चाहे छोड़ दो, थोड़ा सा थोड़ा सा फ्लेक्सिबिलिटी वहाँ ज्यादा है। सिर्फ मन और संस्कारों का बंधन ना हो, सबसे बड़ा बंधन मन और संस्कारों का बंधन है, बाकी कोई बंधन है ही नहीं। वैसे देह और देह के धर्मों से फ्री हो, आधे बंधनों से पहले ही फ्री हो, बाकी थोड़े बंधनों को याद और सेवा से खत्म कर दो, है ना। याद से बाबा बताते हैं विकर्म विनाश होते हैं और सेवा से पुण्य और दुआओं का खाता जमा होता है, जिससे कि पुराने खाते खत्म हो जाते हैं। तो बाबा कहते हैं याद और सेवा से पुराने बंधन खत्म कर दो, सभी हाई जंप लगाने वाले हो। अच्छा, ओम शांति।
और राधिका सिस्टर, आपने बहुत ही अच्छा मेडिटेशन कराया और मुरली भी बहुत अच्छी पढ़ी। नेक्स्ट टाइम थोड़ी स्लो पढ़ना।
जी।
और अभी हम एक मिनट के लिए साइलेंस में रहेंगे, फिर अपने अपने पॉइंट शेयर करेंगे। अभी सब अपने अपने पॉइंट शेयर कर सकते हैं। जी रचना सिस्टर बोलिए।
ओम शांति। सिस्टर मेरी आवाज आ रही है?
हाँ जी, आ रही है।
तेजल सिस्टर एक क्वेश्चन पूछना था। जैसे बाबा ने अ, मुरली में कहा कि अ, जैसे इलेक्शंस जब होते हैं तो प्रचार चलता है, फिर अड़तालीस घंटे पहले साइलेंस होता है, प्रचार बंद हो जाता है और उसके बाद स्थापना होती है। उसी तरीके से अभी आवाज का पार्ट चल रहा है, संदेश देने का पार्ट चल रहा है, फिर होगा डेड साइलेंस और फिर सतयुग। तो ये जो बाबा ने डेड साइलेंस बोला है, अ, ये हम सभी आत्माओं का मुक्ति धाम में जाने वाला डेड साइलेंस बोला है, अ, या फिर अ, देहभान देह अभिमान सबका जब मर जाता है वो वाला डेड साइलेंस बोला है? कौन सा वाला विनाश को डेड साइलेंस बोला है? ये थोड़ा क्लैरिफाई कर सकते हैं? ओम शांति।
राधिका सिस्टर आप कहेंगे?
तो जो बाबा ने कहा है यहाँ डेड साइलेंस, तो क्योंकि बाबा ने फिर कहा कि आवाज फैलाने का पार्ट भी समाप्त हो जाएगा और फिर परिवर्तन होगा, तो ये डेड साइलेंस का ये भी मतलब ले सकते हैं कि सबको पता चल जाएगा, तभी सब सरप्राइज भी हो जाएँगे और जो एक सुन्नता आ जाती है ना कि अच्छा भगवान आ गया है तो अब क्या, तो जो भी वो बात के रिएक्शंस फीलिंग्स वो भी होती है। और कहीं कहीं जगह ये जो परिवर्तन शुरू हो भी जाएगा, क्योंकि एक रात में तो नहीं होने वाला है ना ये सब, ये सब के बहुत सारा टाइम से थोड़ा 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 चलता है रहेगा। तो इसके वजह से भी ये थोड़ा परिवर्तन चालू, डेड साइलेंस और विनाश, तो वो सब मिला के फिर मुझे लगता है कि ये आवाज का पार्ट खत्म होगा, डेड साइलेंस होगा और फिर जोर शोर से परिवर्तन, परिवर्तन मीन्स फुल, फुल स्विंग में फिर ऐसा। किसी दूसरे का और चिंतन है तो बता सकते हैं, और किसी को अगर पॉइंट शेयर करना है तो वो भी पॉइंट शेयर कर सकते हैं। बोलिए कविता सिस्टर।
हाँ, आ, ओम शांति दीदी, मैं थोड़ा सा ऐड करना चाहूँगी जो आपने बताया था। तो विनाश के समय ऐसा होगा, रिसेंटली साकार मुरली में भी बाबा ने बताया कि हॉस्पिटल्स भी नहीं होंगे। तो लास्ट टाइम जब कोरोना का टाइम था, हॉस्पिटल्स सारी थी, मगर विनाश का उतना बड़ा सीन नहीं देखने में आया था। मगर जब विनाश होगा तो हर तरफ से, जैसे बाबा कहते हैं ना, हर तरफ से नेचुरल डिजास्टर का हो या अपने ही स्वभाव संस्कार, तो जितने भी पेपर्स आने हैं लास्ट एग्जाम में, फाइनल एग्जाम में, तो सारे टेस्ट पेपर्स आएँगे ही आएँगे। तो लास्ट का समय ऐसा रहेगा कि हमें इतना आ, क्योंकि एक तो इंटरनेट नहीं रहेगा, पावर नहीं रहेगी, कुछ सुविधाएँ नहीं रहेंगी, तब वाचा सेवा कहाँ से होगा, वो तो हो ही नहीं पाएगा ना। तो शायद बाबा का डायरेक्शन वही है अंतकाल का, यही था ना डिस्कशन में।
हाँ जी वो ही था। तो पहले तो आवाज फैल जाएगा ना और फिर डेड साइलेंस मीन्स बहुत सारे फैक्टर्स उसमें मिलके पार्ट प्ले करेंगे। बोलिए कैलाश भाई जी।
हाँ, उतना टाइम, हाँ ठीक।
ओम शांति। अ, जैसे अभी जो भी माइक्स आएँगे आगे तो उनके द्वारा तो अ, होगा ही बाबा का ही जो अ, चारों तरफ मैसेज जाएगा और फरिश्तों के द्वारा भी बाबा की जैसे प्रत्यक्षता होगी। मना जो बताया कि सबको पता चल जाएगा। तो ये हो गया। उसके बाद है इलेक्शन का जो साइलेंस रहता है इलेक्शन के पहले, वोटिंग के पहले फोर्टी एट आवर्स। तो उसमें दो प्रकार के बच्चे रहेंगे, एक तो प्राप्ति वाले, दूसरे पश्चाताप वाले। तो वो उसमें बाबा का सब जगह मालूम पड़ जाने से सबको डिक्लेयर क्लियर हो जाएगा कि परमात्मा तो निराकार है, ज्योति बिंदु है, बाकी यहाँ जो भी कुछ है वहाँ तो फिर भगवान आदि है ही नहीं, जो, जो भी स्थूल में लोग समझते हैं, ये तो क्लियर हो जाएगा। लेकिन उसमें बाबा से बच्चों का पश्चाताप देखा नहीं जाएगा। तो बीच का जो पीरियड है तो कहते हैं कि अ, विनाश उस समय होगा जिस समय किसी को लगेगा नहीं कि विनाश, अब विनाश होना नहीं है, उसी समय विनाश हो जाएगा। तो ये बीच का साइलेंस का पीरियड है। और विनाश के पश्चात फिर सब आत्माएँ परम धाम जाएँगी और जो एडवांस पार्टी में गए हैं वो स्थान सेफ रहेंगे।
चला चल पुढे चल।
ओम शांति।
जी अश्विनी सिस्टर आप बोलिए।
ओम शांति सिस्टर। आज बाबा बोलते हैं हम भारत भारत अविनाशी देश है, हम स्थापना के कार्य में मदद बाबा के मदद बन गए और विदेश वाले विनाश के कार्य में मदद बनेंगे, उनके द्वारा विनाश हो जाएगा विदेशी वालों के द्वारा। ओम शांति।
जी और किसी को शेयर करना है? रियल मी ने माइक अनम्यूट रखा था, उनको शेयर करना है। और क्या कहा आज बाबा ने? हमें अब हम जब जहाँ रह रहे हैं उसको क्या समझना है और हमारा साकार में घर कहाँ है, निराकार घर कहाँ है।
ओम शांति। तो हम जहाँ रह रहे हैं वो हमारा कार्यस्थल, दफ्तर या तो ऑफिस है, और हमारा जो निराकार घर है वो है परम धाम। तो हमें अपने को मधुबन निवासी साकारी में वहीं अपने को स्थित करना है। बाबा बोलते हैं कि जब भी, भी कुछ होता है घर पे, कभी भी कहीं पे भी, तो आप मधुबन पहुँच जाओ। वैसे भी हम मधुबन में रहते हैं तो स्थिति काफी अच्छी रहती है। तो अपने स्पेशली ऑस्ट्रेलिया वालों को बाबा ने आज बहुत ही गिफ्ट की लिफ्ट दी कि उनको तो बहुत अच्छी अच्छी बातें बताएँ कि विनाश में भी उनका विनाश नहीं होगा, वो टापू पूरा धंस जाएगा परंतु वो सेफ रहेंगे। और ऑस्ट्रेलिया में भी रह के जो सेवा कर रहे हैं वो निमित्त है और वो उनका ऑफिस है। ओम शांति।
तो बाबा ने आज बहुत ही सुंदर कहा है कि अगर हम दफ्तर में रहते हैं और किसी से प्यार हो जाता है तो वो अच्छा नहीं माना जाता है ना। कितनी रमुज तरीके से हमें रियलाइजेशन कराया हमारा ममत्व मिटाने के लिए। ये बाबा का स्टाइल बहुत ही अच्छा लगा, जैसे बाबा ने एग्जाम्पल देकर हमें बताया। तो हमें अगर अपने बच्चों से, अपने युगल से या और कोई फैमिली मेंबर से प्यार होता है और वो नहीं टूटता है, तो उनके लिए ये बहुत ही आज अंदर ले जाने वाली बात है कि बैठ के इसको पीना है कि बाबा ने जो बताया कि घर वाले जो दफ्तर वाले जो होते हैं उनसे प्यार नहीं होना चाहिए। मीन्स रूहानी प्यार रखना है, लेकिन वो जो आपस में प्यार होता है, जिस्मानी प्यार या ममत्व मोह, वो नहीं होना चाहिए। बताइए और बताइए, आज बाबा ने और क्या कहा? बोलिए राजेंद्र भाई।
ओम शांति। बाबा ने बताया अंतिम समय बाबा की टचिंग होगी कि बच्चे निकलो और सेफ स्थान पे पहुंच जाओ। यह आवाज कोई स्थूल साधन के द्वारा नहीं आएगा, ये सूक्ष्म आवाज होगा, लेकिन ये कैच वही कर सकेगा जिसका वायरलेस सेट वॉइसलेस होगा। इसलिए बाबा ने कहा बच्चे तुम्हें अपनी कैचिंग पावर को बढ़ाना है और जो अपना वॉइसलेस सेट तैयार रखना है ताकि अंतिम समय आपको आवाज पहुंचना चाहिए और आप सुरक्षित स्थान पर आ जाना चाहिए। ओम शांति।
जी, आज बाबा ने एक ड्रिल भी बताई है, दो बात।
ओ सॉरी। जी ओम शांति। तो एक बात अ, सभी को बतानी थी कि जैसे आने वाले मास जून मास है ना, तो अभी भी जो बाबा के अव्यक्त मुरलियाँ जो चल रही है ना, कि हमें थोड़ा और गहराई में जाना है ना, कि जैसे कैचिंग पावर, टचिंग पावर। तो आने वाले जून मास में हम कुछ एक एक्स्ट्रा तपस्या करेंगे। जैसे मम्मा ने देखो कैसे तपस्या की थी और अपनी अवस्था को पाया। हम रोज मुरली तो पढ़ रहे हैं, सुन भी रहे हैं, थोड़ा बहुत अभ्यास भी कर रहे हैं, लेकिन मम्मा के समान बनना, और इसके लिए हम खास पूरा जून मास, वैसे तो अभी हमारा एक प्रोजेक्ट इस मास में, अगले मास में आपको थोड़ा सा स- जो हमने एक एक पॉइंट को एक डिजाइन भी ब- बनाया है जो आपको जून मास में हम भेजेंगे कि मम्मा का एक एक गुण और उसकी विशेषता।
लेकिन आप सभी भी क्या करना कि हम सभी भी ग्रुप में ना रोज कुछ एक जो छोटा बुक नहीं क- शायद पिछले साल भी हमने पढ़ा था ना, वो भी पढ़ेंगे। लेकिन बहुत अभी आठ दिन है, आठ दिन में हमें थोड़ा सा अपने मन की स्थिति को तैयार करना है कि जून मास में मुझे एक्स्ट्रा योगाभ्यास करना है, एक घंटा। तो उसके लिए क्या करना है, कब टाइम निकालना है, कहाँ टाइम निकालना है, कहाँ बैठना है, सब आप फाइनल करो। आपके पास आठ दिन है, कुछ कुछ तैयारी करनी है, क्या अभ्यास करना है योग में, सब कुछ। ठीक है ना? क्योंकि touching power, catching power word बहुत इजी लगते हैं ना हमें, लेकिन इसके लिए थोड़ा गहराई में जाने की बहुत आवश्यकता है। उसके बिना टचिंग पावर नहीं आएगी। ठीक है ना? और जो भी थोड़ा कुछ मुरली पढ़ना चाहते हैं ना, तो वो भी थोड़ा नाम दे सकते हैं श्वेता बहन जी को, कि जैसे आज बहन जी ने बहुत अच्छी तरह से मुरली सुनाई ना, तो ऐसे आप भी क्या करना, प्रैक्टिस करना कि बाबा के मुरली को कैसे सुनाना है। ठीक है, ये बात आपको बतानी थी इसलिए बीच में हमने बताया। और भी पॉइंट शेयर कर सकते हैं। और एक होमवर्क दिया था सबको, पता है क्या सैटरडे के लिए? सभी उसके ऊपर काम कर तो रहे हैं ना? कौन सा दिया था होमवर्क पता है?
अलग अलग शक्तियों पर दिव्य गुणों पर यही था ना?
हम्म, उसमें भी हमने चार शक्तियाँ सिलेक्ट किया था, वो कौन सी थी?
स्नेह की शक्ति थी एक और बाकी के।
हाँ, सत्यता सत्यता।
एक मिनट, एक हम्म और भी बोलो।
महसूसता महसूसता।
ठीक है, और भी बोलना दूसरे पार्टिसिपेंट।
सहन शक्ति I think.
कौन से?
सहनशील।
सहन सहन शक्ति।
नहीं, सहन शक्ति के बारे में न, नहीं बोला था, चार शक्ति दिया था।
सहन।
एकाग्रता।
और
सत्यता, सभ्यता, महसूसता, एकाग्रता।
स्नेह की शक्ति, सहयोग की शक्ति, सत्यता की शक्ति, महसूसता की शक्ति और एकाग्रता की शक्ति, ऐसे पांच शक्तियों के लिए दिया था। और बोला भी था कि किसी एक शक्ति के ऊपर काम करना, क्योंकि जो पिछले साल 2022 में, सॉरी 23 में एक प्रोजेक्ट चला था ना, सर्वशक्तियों का प्रोजेक्ट, तो बहुत अच्छा अच्छा अनुभव सभी ने बताया ना। तो हमें भी लगा कि एक एक शक्ति, जैसे स्नेह की शक्ति, सहयोग की शक्ति, सत्यता की शक्ति, महसूसता की शक्ति और एकाग्रता की शक्ति, तो पांच शक्तियों में से आप क्या करना, अभी भी किसने चालू नहीं किया तो एक काम करना, आज से एक शक्ति के ऊपर थोड़ा सा डीप में जाना। जैसे फॉर एग्जांपल महसूसता की शक्ति, क्या है महसूसता की शक्ति? महसूस करना माना ये नहीं कि गलतियों को ही महसूस करना है। बाबा कभी कहते हैं ना कि मेरे नैनों के नूर बनो, कभी कल्प वृक्ष के नीचे बैठ जाओ, ये भी महसूस करना है ना। तो ये भी बहुत डीप है एक्चुअली। तो केवल मुरली के पॉइंट नहीं बताना कि हाँ बाबा ने मुरली में ये कहा है, आपका अनुभव। अभी स्नेह की शक्ति, बाबा कितनी बार कहते हैं कि स्नेह के कारण ही हम एक दूसरे से बातें करते हैं, तो स्नेह के कारण ही बाबा के पास पहुंच जाते हैं। बाबा कहते हैं स्नेह की विमान में आ गए ना, तो स्नेह की शक्ति से आपको क्या क्या फायदा हुआ, लौकिक में अलौकिक में, आपके अनुभव क्या है? मुरली के पढ़ने बताना, लेकिन आपका प्रैक्टिकल अनुभव।
ठीक है ना? ये थोड़ा सा हम इसके ऊपर सभी अभ्यास करना, ताकि क्या करेंगे हम इस सैटरडे को थोड़ा वर्कशॉप लेंगे सबका, कि प्रैक्टिकल आप क्या अभ्यास कर रहे हैं अव्यक्त मुरलियों से। केवल सुनना तो ठीक है, लेकिन प्रैक्टिकल आपने जीवन में क्या परिवर्तन किया, सत्यता की शक्ति, सब कुछ है, ठीक है ना? तो फिर से आपको रिवाइज किया कि पांच शक्तियों में से कोई भी एक शक्ति का आप अभ्यास करना चलेगा ना? ठीक है।
धनलक्ष्मी, धनलक्ष्मी माता, आप कुछ शेयर करना चाहते हो तो शेयर कर सकते हैं। व- वंदना सिस्टर आप भी बोल सकते हैं।
नहीं मुझे ओम शांति मैम ये बोलता था माताओं की जो प्लीज।
जी।
माताओं के लिए क्लास रखने वाले थे, रखा था क्या?
अ, नहीं, वो भाई जी से पूछेंगे कब अ, किया है डिसाइड। बोलिए तारा सिस्टर।
जी दीदी, अ, ओम शांति। तो बाबा ने कहा है कि कभी कभी गलती से अ, दूसरे धर्म में चले गए हैं थोड़े समय के लिए, तो उसका कारण भी था कि वो दूसरे धर्म में, फॉर एग्जांपल क्रिश्चियन क्रिश्चियनिटी में चले गए, तो उसका कारण था कि वहां पर जाए तो फिर सेवा करा सकेंगे, फिर बाबा का पहचान दे सकेंगे। ओम शांति।
जी। अभी हमारे पास और एक मिनट है, किसी को लास्ट पॉइंट शेयर करना है तो, और फिर राधिका सिस्टर होमवर्क देंगे और एक दो मिनट मेडिटेशन कराएंगे।
वो जो रचना सिस्टर ने बोला था ना डेड साइलेंस का, मुझे ऐसे लगता है कि अंत में ना इस, अ, हमारा जो पार्ट चल रहा है, इस अंतिम पार्ट जो चल रहा है, तो इसमें ही बाबा परमधाम की स्थिति यानी डेड साइलेंस की स्थिति इसी में रहते हुए सभी को अनुभव करेंगे और एक डेड साइलेंस होगा। सभी आत्माएं अपने ओरिजिनल स्थिति यानी अनादि उसको महसूस करेंगे और फिर घर में जाएंगे जो ऑलरेडी है हम बाबा के साथ। ऐसे मुझे तो लगा। ओम शांति।
आगे जैसे जैसे हम बढ़ते जाएँगे बहुत ही सुंदर नज़ारे देखेंगे, क्योंकि फरिश्तों का भी नज़ारा देखेंगे कि फरिश्त, क्योंकि विदेश में भी और अपने देश में भी फरिश्ते भी प्रकट होंगे, क्योंकि बाबा फरिश्तों द्वारा भी बहुत सेवा कराएँगे, क्योंकि दुनिया की हर एक एक आत्मा तक ये आवाज पहुंचाना है ना, तो फरिश्तों की जरूरत पड़ेगी ही पड़ेगी, क्योंकि विदेश भी इतना बड़ा है कि जहाँ सब जगह पहुँच नहीं पाते हैं बच्चे, तो फरिश्तों द्वारा ही ये सेवा होनी है। तो ये भी आवाज फैलाने की सेवा में ही गिना जाएगा। और जैसे अभी ज्योति सिस्टर ने बताया, वो भी हो सकता है डेड साइलेंस, कि एक बार सबको बाबा का पता चल गया, फिर वो बाबा एक अनुभव देगा सबको, क्योंकि वो पिता अपना प्रूफ करेगा ना, कि जिससे सब आत्माएँ अग्री करे कि हाँ यही मेरा पिता है, और फिर वो फाइनल परिवर्तन होगा शुरू। तो राधिका सिस्टर आप अभी होमवर्क दें और एक आध मिनट अशरीरीपन की या परम धाम की ड्रिल कराकर फिर हम पॉल क्लोज करेंगे। उसके पहले शेरू भाई जी आपको पॉल लॉन्च करना है, तो सब
ड्रिल बताई थी, कौन सी ड्रिल थी वो? ये मुरली में आप जरा स्पिरिचुअल सिस्टम।
अशरीरीपन की आज ड्रिल थी। अशरीरीपन बाबा ने कहा ना, एक तो बुद्धि की लाइन क्लियर चाहिए और दूसरा अशरीरी हो जाओ, कोई भी बात हो अशरीरी बनने का अभ्यास बहुत करना है।
अच्छा अच्छा।
तो सभी पोल का भी आ, आ, जवाब देंगे और राधिका सिस्टर होमवर्क दे सकते हैं। ठीक है, हम ही होमवर्क देते हैं।
ओम शांति।
हाँ बोलिए।
ओम शांति। होमवर्क आज यही है जो बाबा ने कहा, अशरीरी की ड्रिल। तो जैसे बाबा ने कहा कि एक एक मिनट बाद, जो एक घंटे में एक मिनट, तो कल हम पूरा अटेंशन के साथ जो हर एक घंटे का एक मिनट हमने फिक्स करना ही है और उसमें अशरीरी का अभ्यास करना ही है। तो ये यही होमवर्क रहेगा। तो पूरा दिन ये अटेंशन, तो मिनिमम एक घंटे में एक बार, चाहे तो दो बार भी कर सकते हैं। तो ये है होमवर्क। अभी हम दो मिनट बाबा की याद में बैठेंगे, अशरीरी का अभ्यास करेंगे।
बिल्कुल कंफर्टेबल और अलर्ट होकर बैठेंगे। पूरा ध्यान अपने मस्तक पर लेकर के आएंगे। भ्रिकुटी में चमकता हुआ दिव्य सितारा, और कोई भी विचार नहीं और कोई भी इधर उधर की कोई विजन नहीं, इमेजेस नहीं। अगर आ रही हैं तो इग्नोर कर दें। पूरा ध्यान ब्रेन के बीच में चमकता हुआ सितारा। पूरी तरह से फील करेंगे मैं आत्मा इस शरीर से बिल्कुल अलग दिव्य चैतन्य शक्ति हूँ, इस शरीर से बिल्कुल अलग हूँ। शरीर जड़ है, नॉन लिविंग है, और मैं आत्मा चैतन्य हूँ, लिविंग हूँ। मैं आत्मा इस शरीर को छोड़ अपने घर, अपने परम धाम चलती हूँ। पूरी तरह से देखेंगे मैं अपना आत्मा अपने घर हूँ, अपने पिता के बिल्कुल पास हूँ। पहुंच जाएं अपने घर। फील करें मैं अपने घर में बैठी हूँ, अपने पिता के पास बैठी हूँ। कंप्लीट साइलेंस है यहाँ पे, स्वीट साइलेंस। मन को बिल्कुल शांत कर दे, कोई भी बात नहीं, कुछ भी नहीं, बस यही वर्तमान का एक पल है और उस एक पल में मैं बाबा के साथ हूँ। ना कोई पास्ट की बात, ना कोई फ्यूचर की बात, सिर्फ यही पल और इस पल में मैं बाबा के साथ हूँ। संपूर्ण शांत, गहराई से संपूर्ण शांत महसूस करेंगे मैं ही शांति हूँ।
बाबा से शांति की शक्ति भरकर वापस नीचे आएँगे। अपने इस तन के बीच, ब्रेन के बीच में जाकर के बैठ जाएँगे। पूर्ण रूप से देखने का अनुभव करें कि मैं आत्मा अलग और ये शरीर अलग है। मैं आत्मा ही वो शक्ति हूँ, ऊर्जा हूँ जो इस शरीर को चला रही है। मैं आत्मा परमात्मा का बच्चा हूँ, उसकी सारी गुण शक्तियां मुझमें है। मैं शांत हूँ, पवित्र हूँ। मैं शांत हूँ, पवित्र हूँ। ओम शांति, ओम शांति, ओम शांति।
Om Shanti. Thank you Baba, thank you Radhika sister, और थैंक यू आप सभी का। Good night.